Hello friends, welcome back my YouTube channel. आज मैं आप सभी के सामने बहुत ही आसान से sweater design बताने वाली हूँ। जैसा कि आप देख पा रही होंगी, मैं यहाँ स्टार्टिंग से ही स्टार्ट करने वाली हूँ। तो एक लाइन मैंने बॉर्डर बना लिया है। आप जब भी आपको बॉर्डर जितना बनाना है उतना बनाने के बाद आप इस पैटर्न को स्टार्ट करेंगी और ये पैटर्न बनाना बहुत ही आसान है। देखिए क्या करना है, पहला फंदा उतार लेंगे और दो फंदे को हमें इस तरीके से एक साथ बीनना है। उल्टा रखेंगे, उनको अपनी ओर रखेंगे और उल्टा ही बीनेंगे। दो फंदे को एक साथ बीन लेंगे तो एक फंदा घट गया। तो ये तीसरे वाले फंदे को क्या करना है, स्किप कर लेना है और एक फंदा हमें ऐसे ही जाली बना लेना है, ठीक है। तो ये फंदा जो है ये घटेगा नहीं, बराबर में आ जाएगा। फिर वापस से हमें दो फंदों का एक फंदा बना लेना है। देखिए ये बना लिए, फिर एक फंदा लेंगे और फिर एक फंदा ऐसे ही जाली डाल करके बना लेंगे। फिर वापस से दो फंदों को हमें एक फंदा बना लेना है, फिर एक फंदा स्किप करेंगे और एक जाली बना लेंगे। इसी तरीके से आपको पूरी रो जो है बीन करके कंप्लीट करनी है। राइट साइड से, सामने से आपको दो फंदों का एक फंदा बनाना है, एक फंदा उतारना है, फिर एक जाली बना लेनी है, मतलब एक उनको ऐसे ही लपेट लेना है। देखिए दो फंदों का एक फंदा, एक उतारेंगे, फिर से एक जाली बना लेंगे। दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर एक फंदा उतारेंगे, एक जाली बना लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, तो राइट साइड से फर्स्ट में आपको फर्स्ट सिलाई सेम इसी तरीके से आपको बनाना है। इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, आप इस डिजाइन को कार्डिगन, sweater वगैरह में, मफलर वगैरह बना सकती हैं। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से उतारेंगे और फिर एक जाली वाला फंदा, मतलब एक ऐसे ही फंदा लगा लेंगे। ये हो गया, ये एक फंदा उतारेंगे, एक फंदा लगाएंगे, फिर वापस से देखिए ये हो गया। अभी लास्ट वाला फंदा है तो इसे भी उल्टा बीन लेंगे। तो फर्स्ट रो आपका राइट साइड से इस तरीके से बन करके तैयार हो जाएगा, कुछ ऐसे नजर आएगा। अब हम बैक साइड से क्या करेंगे, जो भी फंदे हमने स्किप किए हुए उतारे हुए हैं, ये जाली वाले फंदे, इसे हमें उतार लेना है वापस से और इन दो फंदों को हमें बीन लेना है। एक फंदा उतारेंगे, ये जाली वाला फंदा है, इसे भी हमें उतार लेंगे और ये दो फंदों को हमें उल्टा बीन लेना है। देखिए इस तरीके से दो फंदे उल्टे बीनेंगे, फिर ये जाली वाले फंदे हैं, इसे भी बीन उतार लेंगे, स्किप करेंगे, उसे बीनेंगे नहीं, और फिर ये दो फंदे उल्टे, फिर वापस से इसे करेंगे और ये दो फंदों को बीन लेंगे। देखिए ये हो गया। तो बैक साइड से आपको पीछे तरफ से सेकंड सिलाई ऐसे ही बनाना है। जो आपने जाली टाइप का उनको लपेटे थे ना, उसको हमें ऐसे ही उतार लेना है और दो फंदे उल्टे बीनने हैं। जो फंदे जैसे हैं बस वैसे ही बीनने हैं, इस वाले फंदे को बस स्किप कर लेना है, उतार लेना है।
तो ये सेकंड सिलाई भी बैक साइड से हो गई कंप्लीट। देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हो गया। अब हम आ जाएँगे वापस से राइट साइड में। तो राइट साइड में आपको देखिए इस तरीके से एक के पास में दो ऊन नज़र आ रहे होंगे, दो फंदे और एक सिंगल फंदे यहाँ नज़र आ रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे भी एक के साथ में दो और एक सिंगल नज़र आ रहे हैं। तो अब इसे हमें क्या करना है, इस वाले फंदे को स्किप करेंगे, उतार लेंगे और इस दो फंदों का हमें एक फंदा बनाना है। कैसे बनाना है देखिए, पहले फंदे तो हम हमेशा उतारते हैं, दूसरे वाले फंदे को उतारेंगे और एक हमें वापस से हमें इस तरीके से फंदे फंसा लेंगे और फिर दो फंदों का एक फंदा बना लेंगे। फिर से इस वाले फंदे को उतारेंगे और ऐसे हमें एक फंदा लपेट लेना है और फिर दो फंदों का एक फंदा बना लेना है। फिर से इसे उतारेंगे और एक फंद को इसी तरीके से ही लपेट लेना है, जैसे आप जाली बनाते हैं ना सेम, देखिए इस तरीके से। तो ये थर्ड रो है राइट साइड से। तीसरी सिलाई है सामने तरफ से, ऐसे बनाना है। ये दो फंदे जो है एक साथ हैं तो इसे हम एक साथ बीनेंगे और इस वाले फंदे को एक जो अलग से है उसे उतार लेंगे। देखिए अलग से उसे उतार लेंगे और एक फंदा हमें और इसमें लपेट लेना है। फिर से वापस से आपको हर सिलाई जो राइट साइड से जाएगी ना, आपको इसी तरीके से बीनना है। देखिए फ्रेंड्स, लास्ट में ये दो फंदे को हम एक फंदा बना लेंगे और फिर ये साइड वाले को भी एक फंदा बीन लेंगे। तो ये हो गया आपका थर्ड सिलाई राइट साइड से। अब हमें वापस से बैक साइड से क्या करना है, वापस से बैक साइड से हमें जो स्किप किए हुए फंदे जो जाली टाइप के हमने यहाँ पे बनाए हैं उसे उतार लेना है। तो ये लास्ट के फर्स्ट फंदा उतारेंगे, एक फंदा यहाँ पे बीन लेंगे और इस वाले फंदे को वापस से उतार लेंगे, इसे बीनेंगे नहीं, और फिर दो फंदे उल्टे बीन लेंगे। तो है ना बहुत ही आसान सा डिजाइन। वापस से इस तरीके से देखिए बैक साइड से हमें इसी को हमें बार बार रिपीट करना है और राइट साइड से जब भी आप फ्रंट में बनाएँगी तो उसमें भी आपको सेम चीज़ रिपीट करना है, कोई भी अलग नहीं करना है। देखिए पीछे साइड से बस जो आप एक्स्ट्रा ये वाले फंदे बनाए हैं इसे उतारना है और दो फंदे उल्टे बीनने हैं। देखिए इस तरीके से देखिए।
तो ये बैक साइड से भी हो गया कंप्लीट। अब वापस से हम आ जाएँगे राइट साइड। तो राइट साइड में देखिए इस तरीके से पैटर्न आपका बनना स्टार्ट हो गया है। राइट साइड से वापस से हमें इन दो फंदों को उल्टा बीनना है और एक जाली बनाना है। जैसे एक फंदा उतार लेंगे और ये दो फंदों को हम एक फंदा बनाएँगे, फिर इस वाले फंदे को स्किप करेंगे और फिर यहाँ पे एक फंदा ऐसे ही लपेट लेंगे। तो ये दो फंदा सो फ्रेंड्स इसी तरीके से आपको ये डिजाइन बनाएँगे तो बहुत ही प्यारा सा ये पैटर्न बहुत ही आसान तरीके से बन करके तैयार हो जाएँगे। मैं थोड़ा और बना लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि कैसा ये दिख रहा है। सो फ्रेंड्स जब ज़्यादा बना लेंगे अब तो कुछ इस तरीके से ये डिजाइन नज़र आएगा, देखिए। और बैक साइड से कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। तो आप इसे सॉक्स वगैरह में बना सकती हैं, बंडी वगैरह बना सकती हैं और बड़े बुजुर्ग लोगों के भी स्वेटर में आप इस डिज़ाइन को अप्लाई कर सकती हैं, बना सकती हैं। तो उम्मीद करेंगे आप सभी को डिज़ाइन प्लस ये वीडियो पसंद आए होंगे, हेल्पफुल लगे होंगे। तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और जो भी स्वेटर बनाती हैं उसमें शेयर करें। So thanks for watching my video, thank you.